11 से 16 नवंबर 2022 की महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करेंगे। चार दिन डिस्टर्ब रहे, न तो कोई वीडियोज़ आ पाए, न तो प्रोग्राम जो चल रहे हैं वो नियमित रूप से चल पाए, लेकिन आज से पुनः सारी चीज़ें प्रारंभ हो रही हैं। तो 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस था, जिस दिन हमने वीडियो नहीं बनाया। 2008 से राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है 11 नवंबर को। 12 नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस था, 2009 से इसको मनाया जाता है। 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस के रूप में मनाया जाता है और 14 नवंबर को राष्ट्रीय बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी थे, उनका जन्म 14 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को प्रयागराज इलाहाबाद में हुआ था, उत्तर प्रदेश में। तो उनके बच्चों के प्रति जो लगाव था, उनके लिए जो उन्होंने काम किए थे, विशेषकर मनोरंजन के क्षेत्र में, उनको चाचा नेहरू के नाम से भी जाना जाता था, इसीलिए बच्चों से काफ़ी नज़दीकियां थी उनकी। तो जे एल नेहरू के जन्म दिवस 14 नवंबर के दिन को ही चिन्हित किया गया राष्ट्रीय बाल दिवस के रूप में। अन्य देशों में भी मनाया जाता है, लेकिन वो अन्य अन्य तारीखों को मनाया जाता है, जैसे कहीं जून में मनाया जाता है, कहीं 20 नवंबर को मनाया जाता है, इस तरीके से। तो भारत में फ़िलहाल 14 नवंबर को राष्ट्रीय बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। 15 नवंबर को राष्ट्रीय जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार दूसरी बार यह उपलक्ष्य है जब इसको मनाया जा रहा है। सबसे पहली बार 2022, 2021 में इसको मनाया गया था। 15 नवंबर 1875 को बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था, इसलिए 15 नवंबर को, और आपको पता है जनजातियों में बिरसा मुंडा को लेकर के काफ़ी सम्मान है, इनको भगवान का दर्जा दिया जाता है। दरअसल बिरसा मुंडा ने न सिर्फ ब्रिटिश जो हुकूमत थी उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी, बल्कि जिसको उलगुलान आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है, बल्कि जल जंगल जमीन का नारा देख करके जनजातियों में जागरूकता और अपने अधिकारों के प्रति लड़ने के लिए, संघर्ष करने के लिए जुनून पैदा किया। तो 15 नवंबर 1875 को बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था। इनको झारखंड में धरती आबा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 16 नवंबर उन्नीस को भारत प्रेस परिषद की स्थापना हुई थी, तो 16 नवंबर को चिन्हित किया गया राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाने के लिए। तो ये सब वे दिन हैं, तारीखें हैं जो पूछ सकता है कौन सा दिवस इस तारीख को पड़ता है।
जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 जर्मन वॉच के द्वारा, जो कि 2005 से जारी होता है, 2023 के लिए जारी हो गया है। इसमें भारत आठवें स्थान पे है। 2022 और 2021 में भारत दसवें पायदान पे था, अर्थात जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022, इन शीर्षकों के अंतर्गत जो रिपोर्ट आई जर्मन वॉच की, इसमें भारत दसवें स्थान पे था दोनों में, लेकिन इस बार की रैंकिंग में भारत आठवें स्थान पे आ गया है। ध्यान रखिएगा कि प्रथम तीन स्थान पर कोई भी देश नहीं है, प्रथम तीन स्थान पर कोई भी देश नहीं है। चौथे स्थान पे अर्थात शीर्ष स्थान पे डेनमार्क है और पांचवें स्थान पे स्वीडन है। कुल उनसठ देश और यूरोपियन यूनियन जो वैश्विक ग्रीन हाउस गैस का 90 प्रतिशत से अधिक उत्सर्जन करते हैं, वो इसमें शामिल किए जाते हैं। कहीं-कहीं आपने पढ़ा होगा तिरसठ देश, ठीक है, तिरसठ देश या संगठन, तो ये तिरसठ कहाँ से आए? दरअसल लोगों को, कुछ न्यूज रीडर्स को या न्यूज़ चैनल्स को ये नहीं पता है कि जो पहला तीन स्थान है उस पर कोई देश नहीं है उसमें, तो इसलिए पूरी लिस्ट जो है हो जाती है बासठ देशों और यूरोपियन यूनियन की। लेकिन वास्तविक रूप से देखें तो कुल उनसठ देश और यूरोपियन यूनियन इसमें शामिल हैं, जिसका अध्ययन किया जाता है। ये देश और ये संगठन वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का 90 प्रतिशत से अधिक उत्सर्जन करते हैं। ठीक है, लीड आईटी सम्मेलन कोप 27 में भारत और स्वीडन ने इस सम्मेलन की मेजबानी की। लीड आईटी से अगर बात करें, अर्थात ये किस चीज़ को संदर्भित करता है, क्या है ये, तो औद्योगिक क्षेत्र जिनका कार्बन उत्सर्जन करना कम करना कठिन है, उनके कार्बन उत्सर्जन को किस तरीके से नियंत्रित निर्देशित किया जाए, इस पर केंद्रित है लीड आईटी सम्मेलन। बिली जीन किंग कप 2022 महिला टेनिस टूर्नामेंट है। स्विट्जरलैंड ने सात बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को हरा करके ये पहली बार जीत लिया। संयुक्त राष्ट्र पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट अभी हाल ही में चर्चा में काफ़ी है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा ये जारी हुआ। इसमें कुछ निष्कर्ष हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसमें यह कहा गया कि 15 नवंबर को भारत विश्व की आबादी 8 अरब हो जाएगी। अर्थात 15 नवंबर को पूछेगा कि कब विश्व की आबादी 8 अरब हो गई, तो 15 नवंबर को, 15 नवंबर 2022 को। 1950 के बाद से वर्तमान में अगर देखें तो सबसे धीमी गति से जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया।
भारत की बात करें तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत 2023 में चीन को पीछे छोड़ करके विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाला देश बन जाएगा। कब? 2023 में। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण निष्कर्ष है कि 2080 में दुनिया की आबादी कितनी हो जाएगी? 10.4 अरब तक हो जाएगी। अब देखिए, धीमी गति से जनसंख्या वृद्धि हो रही है, इस कारण ये अनुमान लगाया गया है। 2050 में जो जनसंख्या हो जाएगी 9.7 बिलियन अरब तक हो जाएगी और 2030 में 8.5 अरब तक हो जाएगी। तीनों को याद रखिएगा। युद्ध अभ्यास 2022 भारत और अमेरिका का सैन्य अभ्यास है, संयुक्त सैन्य अभ्यास है, जो हाल ही में आयोजित हुआ। वैक्सीन इंजेक्टिंग होप नई दिल्ली में इस सम्मेलन का आयोजन हुआ। संस्कृति मंत्री अर्जुन मेघवाल द्वारा या अर्जुन राम मेघवाल द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। कहां पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में, याद रखिएगा। सत्रहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन ये इंडोनेशिया के बाली पर हो रहा है, बाली में। इसकी थीम क्या है? रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, एक साथ ठीक हो मजबूत हो। प्रधानमंत्री मोदी भी सम्मेलन में शामिल हो रहे हैं। शी जिनपिंग, जो बाइडन और ऋषि सुनक, इन तीनों से इनकी मुलाकात भी हो गई। सी विजिल, आप एक बार देखिए, ध्यान रखिएगा, सी और बीच में क्या है? डैश है, विजिल। अगर ये डैश नहीं रहेगा, सी विजिल रहेगा, तो ये क्या हो जाएगा? ये ऐप था जो कि चुनाव आयोग ने जो मतदा मतदाता के सशक्तिकरण के लिए अगर कुछ गड़बड़ी हो रही है तो उस पर मतदाता शिकायत कर सकें उस पोर्टल पे, इसके लिए शुरू किया गया था। ये सी विजिल है, एक अभ्यास है भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल, बल द्वारा आयोजित संयुक्त अभ्यास है। इसका नाम सी विजिल है। दोनों में अंतर समझिएगा। कार्लोस सौरा, ये Satyajit Ray life time achievement award इनको दिया जाएगा तिरपनवें भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में। क्या नाम है? कार्लोस सौरा। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा हो गई। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अचंथा शरत कमल, जो कि टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, इनको दिया गया इस बार का। 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिए गए, चार को द्रोणाचार्य पुरस्कार दिए गए और मौला मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, जो कि अंतर जो विश्वविद्यालयी प्रतियोगिताएं होती हैं, ये गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को दिया गया। अब अब आपको बता दें, ये पुरस्कार जो खेल रत्न पुरस्कार हैं, ये पिछले चार वर्षों के रिकॉर्ड के आधार पर दिए जाते हैं।
इसलिए आपको ध्यान रहे कि ये प्रश्न पूछ सकता अभी तक पूछा नहीं है। इन our life time ये क्या है? कोप 27 जो शर्म अल शेख में आयोजित हो रहा है मिस्र में, भारत के द्वारा ये पहल प्रारंभ की गई है। इसमें 18 से 23 वर्ष के युवाओं को प्रोत्साहित किया जाएगा पर्यावरण संरक्षण के प्रति। ध्यान देने वाली बात है कि प्रधानमंत्री मोदी ने इसी से मिलता जुलता एक मूवमेंट शुरू किया गया, शुरू किया था, नाम था लाइफ, अर्थात life style for environment movement. जून 2022 में इसको शुरू किया था। ग्लोबल शील्ड क्या है? तो कोप 27 में ये शुरू की गई जलवायु आपदा सहायता योजना है, जो देश जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित रहे हैं, उनको सहायता देने के लिए योजना है। पाकिस्तान, घाना, बांग्लादेश जैसे देश जो हैं, ये पहले लाभार्थियों में शामिल होंगे इसमें। तो ग्लोबल शील्ड, अब कोविड शील्ड से आप, कोविशील्ड से आप कोरोना के लिए मत समझ लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन में जरूर देगा अगर इस पर प्रश्न बनेगा। कुरुक्षेत्र, हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन 19 नवंबर से किया जाएगा। टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुए। इंग्लैंड ने पाकिस्तान को मेलबर्न में जो फाइनल आयोजित हुआ उसमें हरा करके दूसरी बार इस टूर्नामेंट को जीत लिया। अब ये दूसरी टीम हो गई है, दूसरी बार जिसने टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है पुरुषों का। पहली टीम कौन है? वेस्ट इंडीज, दूसरी इंग्लैंड हो गई है। इसके साथ ही इंग्लैंड 2019 में जो वनडे विश्व कप था, 50 ओवरों का जो खेल होता है, और टी ट्वेंटी विश्व कप एक ही समय में इन दोनों की ट्रॉफी लेने वाली पहली टीम हो गई है। सैम करन जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं, वहाँ के गेंदबाज हैं, मैन ऑफ द टूर्नामेंट और मैन ऑफ द मैच जो फाइनल के थे वो कौन थे? Sam Curran. Nataša Pirc Musar, कौन? नताशा पिक मुसर स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। स्लोवेनिया की राजधानी क्या है? जुब्लजाना है। तो नताशा पिक मुसर यहाँ की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 प्रगति मैदान नई दिल्ली में ये शुरू हुआ। थीम इसके पहले पूछ चुका है, हो सकता है फिर से पूछ ले। इस बार की थीम क्या है? Vocal for local, local to global. Focus राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश है और केरल है। ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के हैं। आईसीसी के अध्यक्ष बनाए गए थे 2020 में, पुनः जो है आईसीसी के अध्यक्ष निर्वाचित हो गए हैं। क्या? Greg Barclay. Vande Bharat express train मैसूर और चेन्नई के मध्य दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई। किसके बीच? मैसूर और चेन्नई के बीच। मधु कांकरिया इकतीसवें बिहारी पुरस्कार से इनको ये, ये पुरस्कार दिया गया, हम यहाँ थे कृत्य के लिए। वहीं डॉक्टर माधव हाडा को बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार प्रदान किए गए पचरंग चोला पहन सखीरी इस रचना के लिए। लवलीना बोरगोहन एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता पचहत्तर केजी वर्ग में। ध्यातव्य है कि परवीन हुड्डा ने भी तिरसठ केजी वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। लवलीना बोरगोहन वही आ, महिला खिलाड़ी हैं, महिला मुक्केबाज हैं, जिन्होंने पिछले ओलंपिक में, बीजिंग ओलंपिक में क्या जीता था, सॉरी टोक्यो ओलंपिक में क्या जीता था, कांस्य पदक जीता था। स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी, प्रधानमंत्री मोदी ने स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का उद्घाटन बेंगलुरु शहर में किया। ये नाद प्रभु कैंपेगौड़ा जो कि बेंगलुरु के संस्थापक हैं, उनकी प्रतिमा है, कांसे की प्रतिमा है, 108 फीट ऊंची प्रतिमा है। ठीक। नीरज चोपड़ा जो कि भाला फेंक के खिलाड़ी हैं, स्विट्जरलैंड के मैत्री राजदूत ये बनाए गए हैं। कहाँ के? स्विट्जरलैंड के मैत्री राजदूत बनाए गए हैं। टशीगंग ये दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है, हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है। उत्तर प्रदेश, इसके पहले हिक्किम जो था वो सबसे ऊंचा मतदान केंद्र था, अभी क्या हो गया है, टशीगंग। उत्तर प्रदेश में 2023 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स आयोजित होंगे, तो तीसरे संस्करण की मेजबानी मेजबानी इसके उत्तर प्रदेश कर रहा है। पहला संस्करण 2020 में हुआ था उड़ीसा में, दूसरा कर्नाटक में हुआ 2022 में इस वर्ष। अब 2023 में इन जो खेलों की मेजबानी कर रहा है उत्तर प्रदेश कर रहा है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।